हेलो एवरीवन, मैं पूजा और दोस्तों आपका स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल पर। हाल ही में मैंने आप लोगों के साथ वीडियो शेयर किया था जहाँ पर मैंने साइरस की डाइट अपनाई थी और अपनी झाइयों से रिलेटेड वो बात आपके साथ शेयर की थी। उस वीडियो में डाइट क्या ले रही थी, यानी कि साइरस कौन है और उनकी क्या डाइट प्लान है जो मैंने फॉलो की और मुझे क्या रिजल्ट मिले, वो उस वीडियो में शेयर किया था। थोड़े से कुछ कमेंट और कुछ पर्सनल रिक्वेस्ट मुझे मिली कि मुझे products भी आपके साथ शेयर करने चाहिए, यानी products के बारे में आप जानना चाहते हैं कि कौन-कौन से products आपने इस्तेमाल किए हैं एक अच्छी डाइट के साथ। तो दोस्तों वही आज आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आपको भी Pigmentation, मलाजमा की प्रॉब्लम है तो ये products आपके लिए हेल्प कर सकते हैं। ये जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूंगी, यानी कि जो ये products शेयर करूंगी, ये मैं अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंग आपके साथ शेयर करूंगी। और मेरी जो स्किन टाइप है वो है ऑयली। गर्मियों में बहुत ज़्यादा ऑयली होती है, सर्दियों में जो है ये जो टी पोर्शन हमारा होता है वो ऑयली मेरा थोड़ा हो जाता है, लेकिन सर्दियों में ज़्यादा ऑयली नहीं हो पाती। साथ में मेरी स्किन जो है वो एक्ने वाली भी है, यानी एक्ने भी हो जाते हैं, सर्दियों में कम होते हैं, गर्मियों में होते रहते हैं, यानी महीने में एक दो आता रहता है। बहुत से products इस्तेमाल करने के बाद दोस्तों एक जगह पर मैं स्टिक हुई हूँ कि हाँ ये प्रोडक्ट मेरी स्किन के लिए काम कर रहे हैं और करेंगे। मॉर्निंग में क्या यूज़ करती हूँ, इवनिंग में क्या यूज़ करती हूँ और वीक बेसिस पर क्या यूज़ करती हूँ, सभी आपको दिखाऊंगी, बताऊंगी, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। फेस वॉश तो वैसे तो दोस्तों मैंने बहुत से इस्तेमाल किए हैं, पर ये बायोटिक का फेस वॉश है। मैं फ़ोटो साइड में लगाती जाऊंगी क्योंकि मैं फ्रंट कैमरा से शूट कर रही हूँ, हो सकता है आपको नाम अच्छे से ना नज़र आए तो मैं फ़ोटो लगाती जाऊंगी। तो ये जो फेस वॉश है ये 150 का पड़ता है और 150 का ये बहुत मतलब दो महीने आराम से मेरा चल जाता है। सर्दियों में मैं ये इस्तेमाल करती हूँ, लाइट है और बिल्कुल भी स्किन को ड्राई नहीं करता है। इसी के साथ का एक प्रोडक्ट आता है हिमालय का भी, नीम फेस वॉश ही है वो भी, आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फेस वॉश के बाद दोस्तों दूसरा प्रोडक्ट, दूसरा प्रोडक्ट हो सकता है टोनर भी। अगर बहुत ज़्यादा ऑयली और एक्ने वाली स्किन है तो टोनर इस्तेमाल करें, बहुत अच्छा स्किन पर काम करता है, जो हमारे ओपन पोर्स होते हैं उनको बंद करने का काम करता है। यहाँ पर मैं लेकर नहीं आई हूँ, पर मैं सर्दियों में उसको अभी इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, इसीलिए मैंने शायद पिक नहीं किया। गर्मियों में उसको रेगुलर बेसिस पर यूज़ करती हूँ, फ़ोटो लगा दूँगी। फ़िलहाल मैं कौन सा इस्तेमाल कर रही हूँ, एक जो बॉटल है मेरी छः महीने तक आराम से चलती है, यानी साल में दो बॉटल मुश्किल से लग पाती हैं, ज़्यादा टाइम भी निकाल देती हैं। तो टोनर मैं इस्तेमाल जो करती हूँ वो आपको साइड में रिकमेंड कर दूँगी। ऑयली स्किन के लिए बेस्ट रहता है दोस्तों, ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। थर्ड जो मेरा प्रोडक्ट है वो है सिरम।
अगर तो आप ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हैं तो विटामिन सी ऐड कर लीजिए और 30 प्लस हैं तो विटामिन सी ज़रूर ऐड कर लीजिएगा। अभी मैं विटामिन सी नहीं यूज़ कर रही हूँ, अभी उसकी कोई बॉटल भी मेरे पास नहीं है, तो मैं नायासिनेमाइड इस्तेमाल कर रही हूँ। नायासिनेमाइड 10 परसेंट मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अगर बिल्कुल ही स्टार्टिंग में हैं या आपकी स्किन जो है सेंसिटिव है तो आप बहुत ही कम डोज में ये सिरम्स लेंगे, यानी जो 10 परसेंट है वो आप फोर फाइव सिक्स जो भी आपको लो रेंज रेंज में मिले वही आपको लेना है, हाई में एक साथ नहीं जाना है। नायासिनेमाइड ब्लमिशेस को, Dark Spots को और Pigmentation को लाइट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है और बहुत ही सिरम्स जो हैं वो स्किन में डीपली चले जाते हैं, तो इसीलिए भी इनके रिजल्ट्स हमें अच्छे मिलते हैं। और ये चीज़ मैंने तभी वही है कि देखी है जब मैंने इनको इस्तेमाल किया है। कोई भी सीरम आप तीन महीने इस्तेमाल करेंगे जब आपको बहुत बहुत अच्छे रिजल्ट उनके देखने को, या मैं कहूँ विजिबल रिजल्ट आपको देखने को मिले। ऑयली स्किन के लिए दोस्तों मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगी, खासतौर पे ऑयली और एक्ने वाली स्किन के लिए कि कौन सा सीरम उन पर काम करेगा। फिलहाल जो मैं चीज़ें यूज़ कर रही हूँ वही आपको बता रही हूँ। तीसरा स्टेप है हमारा मॉइस्चराइज़र का। मॉइस्चराइज़र ये क्रॉफी का है, डॉक्टर रेड्डी का है और ये मुझे डॉक्टर ने यानी डर्मेटोलॉजिस्ट ने ही रिकमेंड किया था और तब से मैं ये इस्तेमाल कर रही हूँ। मेरी ऑयली स्किन के लिए बेस्ट काम करता है और इसके अंदर भी नायासिनेमाइड है जो कि सेम है कि हमारे Dark Spots पर काम करता है। तो अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है और नॉर्मल है और ड्राई है तो आप और प्रोडक्ट इस्तेमाल कीजिएगा, ये सिर्फ ऑयली स्किन के लिए है। वैसे मैं रेकमेंड करूँ तो सेटाफिल के प्रोडक्ट्स भी बहुत अच्छा काम करते हैं, ये सेंसिटिव स्किन के लिए तो परफेक्ट हैं और टेन प्लस के आपके बच्चे हैं तो उनके लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा ये मैं इस, ये है हमारा नॉर्मल और सेंसिटिव स्किन के लिए, इसमें ऑयली स्किन के लिए भी आता है, फेस वॉश भी आता है, सनस्क्रीन भी आती है, तो वो भी आप इसके ले सकते हैं। ये बहुत अच्छे प्रोडक्ट मुझे लगे हैं। मॉइस्चराइज़र के बाद जो अगला स्टेप है वो है हमारा सनस्क्रीन का। तो सनस्क्रीन यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं ये इस्तेमाल करती हूँ, लगभग दोनों ट्यूब खाली हैं। अभी मैंने मिनिमलिस्टिक का अभी एक प्रोडक्ट, पहला ही मेरा प्रोडक्ट है वो है सनस्क्रीन, वो लिया है, पर अभी वन वीक ही हुआ उसे इस्तेमाल करते हुए, पर थोड़ा और इस्तेमाल करके ही आपके साथ शेयर करूँगी। पर इसको मैं बहुत बहुत टाइम से इस्तेमाल कर रही हूँ और ये S P F fifty plus है। अगर आपकी स्किन में ब्राउन स्पॉट्स, Dark Spots की प्रॉब्लम है तो S P F fifty plus ही हमारी स्किन के लिए काम करेगा, वही आपको लेना है। मैं यही इस्तेमाल कर रही हूँ और इसको रिपीट ज़रूर करना है हर तीन घंटे में। नौ बजे से शाम के पाँच बजे तक हमारी स्किन पर सनस्क्रीन, ख़ास तौर पे फेस पे ज़रूर होनी चाहिए, तभी Pigmentation बहुत जल्दी लाइट होंगी, क्योंकि धूप का असर उन पर नहीं होगा और जो हम ये सीरम वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं ये तभी काम करेंगे। पर ये चीज़ें मुझे बहुत धीरे धीरे समझ में आई, जब इस्तेमाल की तो असर भी देखे हैं। तो ये आपको लेना है अगर Pigmentation बहुत है। अगर आप ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर सकते तो एक अच्छा मॉइस्चराइज़र, एक अच्छा फेस वॉश और एक अच्छा सनस्क्रीन आप ज़रूर ज़रूर इस्तेमाल करना शुरू कर दें, अगर फालतू की चीज़ें और कुछ इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं। तो मॉर्निंग में ये हो गया। अब बात करें इवनिंग की, तो इवनिंग में दोस्तों खाने के साथ मैं ये जो है कॉड लीवर ऑयल यानी फ़िश ऑयल कैप्सूल्स लेती हूँ और ये डेली एक ही कैप्सूल मैं ले रही हूँ, ज़्यादा नहीं लेती हूँ। ये मैंने उस वीडियो में भी बताया था। तो खाने के साथ एक कैप्सूल ये जाता है डिनर में। उसके बाद आ जाते हैं स्किन पर। फेस वॉश के बाद जो दूसरी चीज़ लगाती हूँ वो लगाती हूँ दो चीज़ें, दो चीज़ें एक साथ नहीं लगाती हूँ। ये है हाइलो जेल यानी हाइलुरोनिक एसिड जेल, और इसका ये वाला और ये वाला दोनों मैंने अभी इस्तेमाल किए हैं। ये अभी रिसेंटली स्टार्ट किया है, ये बहुत पहले से स्टार्ट कर चुकी हूँ और ये ऑलमोस्ट खाली ही है। जो हाइलुरोनिक जेल है ये आपको ऐसा नहीं है कि स्किन को बहुत ब्राइट कर देगा, ऐसा कुछ कर देगा। ये आपकी स्किन के लिए मॉइस्चराइज़र का काम करता है, यानी लॉक करता है मॉइस्चर को, जिसके कारण स्किन सॉफ्ट होती है और आपको एक इवन सा टेक्सचर फील होता है। बहुत अच्छी है दोस्तों, बहुत महँगी महँगी cream hyaluronic gel based cream या फिर लोशन या फिर सिरम्स लेने की ज़रूरत नहीं है। ये आपको ईजिली मिल जाएगी केमिस्ट शॉप पे, तो आप ले सकते हैं। 200 250 के आसपास इसकी रेंज है। जो महँगे महँगे सिरम्स वगैरह से तो बहुत अच्छी है और सेम चीज़ें ही उनके अंदर हैं, सेम चीज़ें ही इसके अंदर हैं। हो सकता है उनके अंदर उन्होंने रेटिनॉल या फलाना ढिमकाना और <laughs> डाल दिया हो, पर हाइलुरोनिक अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसके साथ जा सकते हैं, बहुत अच्छा काम करता है। हल्की गीली स्किन पर इसको हम इस्तेमाल करेंगे, यानी फेस वॉश करने के तुरंत बाद इसको लगा लेंगे, थोड़ा सा टॉवल से साफ करके, यानी हल्का सा पानी स्किन पर होगा, नेचुरल जो अंदर जाता है पानी वैसा, बिल्कुल ड्राई स्किन पर नहीं लगाना है। इसको लगाने के दो मिनट बाद ही हम लगा लेंगे अपना मॉइस्चराइज़र, और मॉइस्चराइज़र मैं ये सेम ही रात को भी इस्तेमाल करती हूँ। तो ये हो गया। इसके अलावा दोस्तों अगली जो चीज़ मैं इस्तेमाल करती हूँ वो करती हूँ वीक में थ्री टाइम्स, तीन बार जो हमारा रेटिनॉल सीरम है वो इस्तेमाल करती हूँ। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो दोस्तों रेटिनॉल की क्रीम आती है जो कि आपको काउंटर पे मिल जाएगी, यानी कि केमिस्ट शॉप पे ईजिली मिल जाएगी, सस्ती पड़ती है और सीरम थोड़े से कॉस्टली होते हैं तो आप वो ले सकते हैं अगर ड्राई स्किन है। ऑयली स्किन है तो आप सीरम्स के साथ जाएंगे, ज़्यादा स्पेंड कर सकते हैं, और सेंसिटिव स्किन है तो फिर आप जो वही है कि जो लॉरियल और ऐसी बड़ी बड़ी कंपनियां जो बनाती हैं रेटिनॉल के, और ऑयल ओले की भी I think retinol क्रीम है नाइट केयर के रूटीन के हिसाब से तो वो भी आप ले सकते हैं। मैं ये जेड एम का ही यूज़ कर रही हूँ और ये मैं तीन बार ही इस्तेमाल करती हूँ वीक में, ऐसा नहीं है डेली लगाना है। तीन बार यानी दो दिन के गैप में, तीन दिन के गैप में एक बार इस्तेमाल करती हूँ। और इसको इस्तेमाल करने का सिंपल तरीका है, फेस वॉश के बाद स्किन ड्राई होनी चाहिए, फिर ये लगाना और ऊपर से मॉइस्चराइज़र। इसको इस्तेमाल करने का एक तरीका होता है दोस्तों, अगर आप सीधा लाकर लगाना शुरू कर देंगे तो आपकी स्किन बिगड़ सकती है। इसको बहुत धीरे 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 स्किन के कांटेक्ट में यानी स्किन को इसका आदी बनाना पड़ता है, नहीं तो ये बहुत जल्दी ही हमारे स्किन को इरिटेट कर देता है। रेटिनॉल बहुत अच्छा काम है, एजिंग के लिए भी काम करता है, हमारे डार्क स्पॉट्स के लिए भी काम करता है और एक्ने के लिए भी काम करता है। पर इसको बहुत धीरे धीरे हमें स्किन पर लगाना, अगर आप पहली बार यूज़ कर रहे हैं, सेंसिटिव स्किन है, तो पहले मॉइस्चराइज़र लगाइएगा, फिर रेटिनॉल लगाइएगा और उसके ऊपर से फिर से आपको मॉइस्चराइज़र की एक लेयर बनानी है। तो इस तरीके से आप करेंगे तो आपकी स्किन को इरिटेट नहीं करेगा। मैं इसको ऐसे इस्तेमाल करती हूँ कि पहले लगाने के बाद ऊपर से मॉइस्चराइज़र लगा लेती हूँ। तो ये नाइट केयर मेरा इतना ही है, कंप्लीट हो जाता है। कोई पाँच दस प्रोडक्ट मैं इस्तेमाल नहीं करती हूँ। इसके बाद दोस्तों जो वीक में करना होता है वो है फेस पैक। वो फेस पैक जो है वो घर से भी, जैसे हम बेसन वगैरह से बना लेते हैं, वो भी इस्तेमाल कर लेती हूँ। एक मैंने ये आयुर का इस्तेमाल किया है, चंदन फेस पैक, हर स्किन के लिए है, ड्राई डल हर टाइप की स्किन के लिए है और ये अच्छा काम करता है। अगर आप कहेंगे तो इस पर डिटेल में वीडियो बना दूँगी। इसके अलावा एक और चीज़ है दोस्तों, बहुत बहुत अच्छा काम करती है स्किन पर, ये है A H A B H A face peeling solution. ये जो पीलिंग सॉल्यूशन है ये बेस्ट काम करता है। आपको कोई स्क्रबिंग की ज़रूरत नहीं, कोई फेस मास्क की, कोई सीरम सॉरी जो हम वो शीट सीरम्स लगाते हैं उनकी किसी की फेशियल की भी ज़रूरत नहीं है अगर ये आपकी स्किन पर अच्छा काम करता है। मैं ये डर्मा को का इस्तेमाल कर रही हूँ, अभी मेरे पास ये अच्छी खासी क्वांटिटी में बचा हुआ है और इसकी बॉटल देखकर ही आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये मेरा कितना पुराना है। तो ये मैं इस्तेमाल करती हूँ। इसको इस्तेमाल करने का तरीका है कि आपकी ड्राई स्किन हो, फेस वॉश करने के बाद इसको लगाना है, 10 से 15 मिनट रखना है और फेस वॉश फिर से कर लेना है सिंपल पानी से। इसको अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको सनस्क्रीन ज़रूर लगानी है और जिस दिन A H A B H A peeling solution आप इस्तेमाल करें उस दिन हमें रेटिनॉल वगैरह कुछ नहीं लगाना है, सिंपल मॉइस्चराइज़र लगाना है और सो जाना है और नाइट टाइम पर ही इसे इस्तेमाल करना है। पहली बार इस्तेमाल करेंगे जब हम इसे लेंगे पंद्रह परसेंट की मात्रा, यानी ये जो है ये थर्टी परसेंट में है, आपको फिफ्टीन परसेंट वाला यानी जो कम रेंज वाला होगा वही हमें लेना है, हाई में एकदम नहीं जाना है। पंद्रह परसेंट दस परसेंट वाला आपको मिलता है तो पहले वो ट्राई कीजिएगा, उसके बाद ही इसकी और जाइएगा, यानी थर्टी परसेंट पर जाइएगा।
तो ये मैं अब थर्टी पर बहुत टाइम बाद आई हूँ, बहुत टाइम बाद मतलब दो, वो ए, मैंने छोटी बॉटल मंगवाई थी, वो मेरी स्किन पर सही रहा तो फिर मैंने थर्टी पर ये स्विच कर दिया तो ये भी मेरी स्किन पर काम करता है। अगर आप चाहते हैं कि इनमें से कोई प्रोडक्ट मैं सिर्फ प्रॉपर आपको यूज़ करके दिखाऊं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं मॉर्निंग इवनिंग का अलग अलग रूटीन आपके साथ शेयर कर दूंगी। जब हम खाना अच्छा खाते हैं और अच्छे प्रोडक्ट ऊपर से भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो रिज़ल्ट हमें बहुत जल्दी अच्छे मिलेंगे और हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। किसी भी प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने से पहले उसका टेस्ट ज़रूर करना अपने कान के पीछे या अपने एल्बो पे, और 24 से 48 घंटे बाद ही आपको प्रोडक्ट अपने फेस पर अप्लाई करना है। वैसे आप बहत्तर घंटे वेट करेंगे तो आपको ज़्यादा पता लग जाएगा कि ये आपकी स्किन पर इरिटेशन करेगा या नहीं करेगा। और जो ये पीलिंग सॉल्यूशन मैंने बताया, ये हल्की सी जलन फील ज़रूर होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा हो तो वॉश कर लीजिएगा, फिर हो सकता है ये आपकी स्किन पर ना जाए। तो सनस्क्रीन बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है, ना ही घर के अंदर ना ही घर के बाहर। तो दोस्तों ये प्रोडक्ट्स हैं जो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप पर प्रोडक्ट यानी हर प्रोडक्ट का एक छोटा सा अलग से वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं शॉर्ट्स वीडियो भी आपके लिए डाल दूंगी ताकि आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएं, कैसे कब इस्तेमाल करनी है, इस्तेमाल करके भी दिखा दूंगी। उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्प ज़रूर करेगी, क्योंकि मेरे लिए तो इन प्रोडक्ट्स ने हेल्प की है। फिर भी कोई और हेल्प आप चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, खूबसूरत आप अपने आप लगेंगे। Bye bye.